नमस्कार, Clean News UP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं शाम तक की 10 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। हृदय रोगों के शिकार बच्चों को मिलेगी नई जिंदगी, UP सरकार नए साल में देगी तोहफा। हृदय संबंधी बीमारियों से जूझ रहे मासूम बच्चों को UP सरकार इलाज मुहैया कराएगी। UP की योगी सरकार अमेरिका की सलोनी हार्ट फाउंडेशन के साथ मिलकर एसजीपीजीआई में centre for excellence in paediatric cardiology unit की स्थापना करेगी। इसकी मदद से हर साल 5000 बच्चों की सर्जरी और 10,000 बच्चों का इलाज किया जा सकेगा। 200 बेड वाले इस पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजी सेंटर के बनने से राज्य के बच्चों को काफी राहत मिलने की उम्मीद है। corona के बढ़ते मामलों के बाद स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। कई देशों में कोविड 19 के बढ़ते मामलों के बाद प्रदेश सरकार सक्रिय हो गई है। कोविड को लेकर केंद्र सरकार राज्यों के इस बारे में दिशा निर्देश भी दे रही है। वहीं corona के बढ़ते हुए खतरे को देखते हुए केंद्रीय मंत्री व अमेठी सांसद स्मृति ईरानी ने अमेठी स्वास्थ्य महकमे के अधिकारियों के साथ बैठक कर तैयारियों की चाक चौबंद करने के निर्देश दिए हैं। वहीं विभाग अमेठी जिला अस्पताल में मॉक ड्रिल का तैयारियां बेहतर करने में जुटा हुआ है। बढ़ते corona के बढ़ते मामलों के बाद किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए स्वास्थ्य विभाग कमर कस चुका है। UP में निकाय चुनाव का रास्ता साफ, बिना OBC आरक्षण के होगा इलेक्शन। UP नगर निकाय चुनाव को लेकर मंगलवार को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है, जिसके बाद राज्य में निकाय चुनाव का रास्ता साफ हो गया है। कोर्ट ने अपने फैसले में साफ तौर पर कहा है कि राज्य में इस बार निकाय चुनाव बिना OBC आरक्षण के होगा। इस मामले में हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने फैसला सुनाया है। निकाय चुनावों में OBC आरक्षण पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने फैसला आज सुना दिया है। हालांकि इस दौरान कोर्ट ने राज्य सरकार को झटका देते हुए ड्राफ्ट नोटिफिकेशन को खारिज कर दिया है। मरीजों को अब मोबाइल पर मिलेगी सेहत की कुंडली। मेडिकल कॉलेजों में भर्ती होने वाले मरीजों को अब मोबाइल पर अपनी सेहत की कुंडली मिल सकेगी। इस मरीज के पास जांच रिपोर्ट नहीं है तो भी ओपीडी में डॉक्टर ऑनलाइन रिपोर्ट देख सकेंगे। वो एक क्लिक पर संबंधित मरीज की पूरी केस हिस्ट्री जान सकेंगे। अब तक की व्यवस्था एसजीपीजीआई, केजीएमयू, लोहिया संस्थान स्थित बारह मेडिकल कॉलेजों में थी। अब बाईस अन्य मेडिकल कॉलेजों में भी ये सुविधा शुरू कर दी गई है। उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने 22 मेडिकल कॉलेजों में e Sushruta hospital management information system सुविधा शुरू की। चीन के बजाय अब जापान करेगा UP में ऊर्जा। जापान चीन के बजाय अब भारत में बड़ा निवेश करेगा, खास तौर पर UP में। ऊर्जा, स्वास्थ्य, कृषि और पर्यावरण क्षेत्र में जापान काम करने को तैयार है। यह भरोसा जापान के उपरक्षा मंत्री फ्यूजीमारू सतोशी ने किया है। वे सोमवार को राजधानी में थे। इस दौरान उन्होंने डिप्टी सीएम केशव मौर्य एवं ब्रजेश पाठक से मुलाकात कर इच्छा जताई। जापान के पूर्व IT मंत्री व UP Japan economic social and industrial committee के चेयरमैन नाओकाजू ताकेमोतो ने कहा कि जापान UP के विकास में सहभागी बनने को सहर्ष तैयार है। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में भी जापान ने निवेश की तैयारी की है। बढ़ती ठंड के कारण UP के इन जिलों में स्कूल बंद रखने के आदेश। बढ़ती ठंड ने बच्चों का स्कूल जाना भी मुश्किल कर दिया है। इसी वजह से हालातों के अनुसार अलग अलग राज्यों एवं जिलों में स्कूल बंद करने के आदेश दिए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब UP के सात जिलों में स्कूल बंद करने के आदेश दिए गए हैं। बता दें कि UP में मेरठ, बरेली, अलीगढ़, पीलीभीत एवं शाहजहांपुर में स्कूल बंद रखने के आदेश जिलाधिकारियों ने जारी किए हैं। इन जिलों में आठवीं तक के स्कूल फिलहाल बंद रखे गए हैं। बरेली, अलीगढ़ एवं पीलीभीत में अट्ठाईस दिसंबर तक स्कूल में छुट्टियां रहेंगी। वहीं शाहजहांपुर में तीस दिसंबर तक स्कूल बंद रखे जाएंगे। एक रुपए में होगा मरीजों का डायलिसिस। गोरखपुर जिले के ग्रामीण इलाकों में किडनी की बीमारी से जूझ रहे मरीजों के लिए राहत भरी खबर है। गुला ब्लॉक के भरोली गांव में बॉम्बे इंटेलिजेंस सिक्योरिटी ने 10 बेड की डायलिसिस यूनिट तैयार की है। इसमें कोई भी मरीज एक रुपए खर्च कर इसका लाभ उठा सकेगा। अच्छी बात यह है कि किट से लेकर दवाओं तक का खर्च कंपनी ही करेगी। उम्मीद जताई जा रही है कि एक जनवरी को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के हाथों से इस यूनिट का उद्घाटन हो सकता है। वाराणसी के बाद कानपुर में क्रूज चलाने की तैयारी। कानपुर में गंगा की लहरों पर कश्मीर की डल झील जैसा आनंद ले सकेंगे। गंगा पर शिकारा बोट पर लोग राइड कर सकेंगे। इसके लिए नावों को खास रूप से तैयार किया जा रहा है। सर्दियों में घने कोहरे के बीच शिकारा बोट पर बोटिंग लोगों को कश्मीर की डल झील जैसा एहसास कराएगी। बोट क्लब में बोट का संचालन कर रही मणिकर्णिका कंपनी के सत्यम दुबे ने बताया कि पहले फेज में शिकारा बोट को तैयार किया जा रहा है। स्थानीय मल्लाहों को रोजगार मिले, इसके लिए उनकी बोट को शिकारा बोट जैसा लुक दिया जा रहा है। बोट में ही खाने पीने की सुविधा भी मिलेगी। कल और परसों नहीं आएगा पानी। कानपुर में एक बार फिर बीस लाख आबादी के सामने जल संकट रहेगा। 28 की शाम से उनतीस दिसंबर की सुबह तक पानी नहीं आएगा। दरअसल बेना झाबर में नया 200 एमएलडी का वाटर ट्रीटमेंट प्लांट बनकर तैयार हो चुका है। प्लांट से पानी का कनेक्शन करने के लिए सप्लाई बंद की जाएगी। जल कल सचिव के पी आनंद ने बताया कि गंगा से रोजाना सुबह और शाम छह करोड़ लीटर पानी बेना झाबर प्लांट में ट्रीट किया जाता है। नए प्लांट से पानी का कनेक्शन किया जाना है। इसके बाद पानी की किल्लत बंद हो जाएगी। एक प्लांट बंद होगा तो दूसरे प्लांट से पानी की सप्लाई की जा सकेगी। akhilesh yadav का सीएम योगी पर जुबानी हमला। समाजवादी पार्टी प्रमुख akhilesh yadav झांसी के दौरे पर हैं। इस दौरान उन्होंने झांसी जेल में बंद पूर्व विधायक दीप नारायण यादव से मुलाकात की। मुलाकात के बाहर आए सपा प्रमुख ने सीएम योगी आदित्यनाथ और बीजेपी सरकार पर सीधे तौर पर जुबानी हमला बोला। akhilesh yadav ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि पूर्व विधायक दीप यादव को झूठे मुकदमे लगाकर उन्हें जेल भेजा गया है। ये सरकार केवल संदेश देना चाहती है कि ये सरकार हर मुद्दे पर नाकाम और असफल है। दिल्ली में पिछले आठ सालों में सरकार चल रही है। UP का छठवां साल पूरा होने जा रहा है। किसी भी समस्या का समाधान ये सरकार नहीं खोज पाई है। ये तो थी शाम तक की बड़ी खबरें। रोजाना उत्तर प्रदेश की ताजा खबरों के लिए Clean News UP को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।